नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में vivo T3x Vs realme P1 5G का फुल डेप्थ comparison करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो T3x में 6.52 इंच जबकि P1 5G में 6.42 इंच की लेंथ मिलती है, जो कि T3x से कम है। विड्थ की बात करें तो T3x में 2.99 इंच जबकि P1 5G में 2.97 इंच की विड्थ मिलती है, जो कि T3x से कम है। बात करें थिकनेस की तो दोनों फ़ोन में सेम ही 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो T3x में 199 ग्राम्स जबकि P1 5G में 188 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है। चलिए अब हम डिस्प्ले की तुलना करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो T3x में LCD जबकि P1 5G में AMOLED की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही 20:9 मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो T3x में 6.72 इंचेस जबकि P1 5G में 6.67 इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन T3x में 1080x 2408px FHD+ और P1 5G में 1080x 2400px FHD+ मिलता है। Screen to body ratio T3x में 86.58% जबकि P1 5G में 87.36% मिलता है। बात करें PPI density की तो T3x में 393 पिक्सेल प्रति इंच जबकि P1 5G में 395 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो T3x में दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। और P1 5G की बात करें तो इसमें भी हमें दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में मोनो कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो T3x में 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और P1 5G की बात करें तो उसमें 11 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो T3x में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि 3 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और P1 5G में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें 5 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे।
हार्डवेयर में सबसे पहले CPU, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU की बात करें तो T3x में Adreno 710 जबकि P1 5G में Mali G68 MC4 मिलता है। चिपसेट की बात करें तो T3x में Qualcomm Snapdragon 6 Gen 1 और P1 5G में MediaTek Dimensity 7050 मिलता है। बात करें रैम की तो T3x में 3 ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें 4 GB, 6 GB, 8 GB की रैम मिलती है, जबकि P1 5G में 2 ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें 6 GB, 8 GB RAM मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो T3x में 128 GB की स्टोरेज मिलती है, जबकि P1 5G में 2 विकल्प देखने को मिलता है, जिसमें 128 GB, 256 GB storage मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी दोनों फ़ोन में अप टू 1 टेराबाइट है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में Android V14 देखने को मिलती है। बैटरी T3x में 6000 mAh जबकि P1 5G में 5000 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही 2 कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सब इंफॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो T3x में 3 वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 4 GB RAM 128 GB storage के साथ 13,499 रुपीस, 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 14,999 रुपीस, 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 16,499 रुपीस में मिल जाता है। वही अगर बात करें P1 5G की तो उसमें 3 वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 15,999 रुपीस, 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 16,999 रुपीस, 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 18,989 रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो vivo T3x में 8 फ़ायदे और 6 नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करते हैं realme P1 5G की तो उसमें 7 फ़ायदे और 7 नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में P1 5G आगे है, मेन कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में P1 5G आगे है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Vivo Y200e 5G है, दूसरा Moto G04 4G है, तीसरा Realme 12 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy M14 4G है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। प्रिय दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।